ये अजमेर के गांधी भवन के बाहर एक रिक्शे वाला है जो बहुत लगभग दो दिन से बुखार में बताया जा रहा है कि उसको बुखार है और खांसी जुकाम उसको हो रखी है। इसके लिए गांधी भवन के बाहर ही रिक्शे वाला बैठा हुआ था अपने परिवार के साथ में।
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination.
लगभग डेढ़ साल से अजमेर में रहने वाला ये शख्स अपने आप को बता रहा है और इसके साथ रिक्शे चलाने का अजमेर के अंदर काम करता है।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
इसको जब यहाँ पर इस तरीके से संदिग्ध पाया गया तो कुछ मीडिया के साथियों ने फ़ोन कर कर सी एम एच ओ को फ़ोन किया गया, लेकिन सी एम एच ओ ने फ़ोन कई नहीं उठाए हैं। उसके साथ में फिर दूसरे अधिकारियों को इसकी सूचना दी गई है और उसके बाद में कस्तूरबा अस्पताल से एक मेडिकल की टीम यहाँ पर आई है और मेडिकल टीम ने यहाँ पर आकर इनको दवाइयाँ दी हैं, बुखार के लिए दवाइयाँ दी हैं और ये पूछा है, उनसे जानकारी ली है कि कितने समय से इनको बुखार है और क्या क्या सिम्टम्स इस इनके अंदर इस समय किस किन किस बीमारी को लेकर हो रखे हैं। इसके साथ इसके साथ ही मेडिकल टीम ने इनके नाम और इनसे दोबारा जानकारी के लिए इनका पता भी नोट डाउन कर लिया है, यानी कि एक तरीके से इनका पूरा सर्वे कर लिया है। उस सर्वे की जानकारी मेडिकल टीम ने अपने पास रख ली है। हालांकि यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर देखने को आ रही है कि इस तरीके से शहर में बाकी जगह भी बहुत सारे ऐसे लोग जो सड़कों पर रहते हैं वो इस समय वहाँ रुके हुए हैं। इसके लिए सरकार को एक रोकथाम के लिए कोरोना वायरस की महामारी से बचाव के दौरान एक काम ज़रूर करना चाहिए था। प्रशासन को भी इस पे ध्यान देना चाहिए था कि जितने भी सड़क किनारे लोग रह रहे हैं, झुग्गी झोपड़ी में जो लोग सड़कों के ऊपर रह रहे हैं, जिनका कोई आसरा नहीं है, ठिकाना नहीं है, ऐसे लोगों को जो निगम के ज़रिए सर्दी के अंदर जो रैन बसेरा होता है, जहाँ पर ये लोग चले जाते हैं, वहाँ पर इनको ज़बरदस्ती रखना चाहिए था, उनके खाने पीने की व्यवस्था करवानी चाहिए थी। ये एक कहीं ना कहीं एक बड़ी कमी, लापरवाही जो है वो नज़र आ रही है इस दौरान शहर में। हालांकि पूरी तरीके से शहर बंद है, लेकिन फिर भी जो इस तरीके से लोग हैं, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग हैं, रिक्शा चलाने वाले लोग हैं, सड़कों के किनारे सोने वाले लोग हैं, इन तमाम लोगों को रैन बसेरे में रखना चाहिए। रैन बसेरे में इनकी इनको सैनिटाइज़ करना चाहिए। रैन बसेरे में लगातार मेडिकल की टीम इनकी मॉनिटरिंग करनी चाहिए, क्योंकि संक्रमण फैलने का डर इनके ज़रिए भी बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि रिक्शे वाले जो होते हैं रिक्शा पूरे शहर में चलाते हैं। ये कहीं ना कहीं एक बड़ी लापरवाही ज़रूर सामने आई है। हालांकि मीडिया के तमाम साथियों ने कोशिश कर कर सूचना प्रशासन को दे दी है, उसके बाद मेडिकल की टीम भी यहाँ पर आई है और सर्वे भी पूरा हो चुका है। लेकिन अब देखना ये होगा कि ये युवक जो है ये कब तक यहीं पर रहता है, इसको यहाँ से रेन बसेरे में शिफ्ट किया जाता है, ऐसी कोई व्यवस्था की जाती है या नहीं की जाती है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं।
भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।